नमस्कार दोस्तों आपका हमारे चनल होती मंतर में एक बार फिर से स्वागत है आज हम आपके लिए लेकर आएं पोटेटो पोटेटो जो की एक टूबर क्रोफ है जो की एक टूबर क्रोफ है जिसे कींग ओप वेजेटेबल पूर मैं फ्रेंट और poor man restraint के नाम से जाना जाता है साथी साथ इसे poor man vegetable भी कहा जाता है और क्या कहा जाता है poor man vegetable भी इसको कहा जाता है poor man vegetable भी इसको कहा जाता है तो इसको आलू को किन किन नामों से जाना जाता है तो इसको king of vegetable, poor man friend, गरीबों का दोस्त और poor ministerian, गरिब की ताकत और गरिब की सबजी के नाम से भी इसको जाना जाता है अगर इसके botnical name की बात करें तो इसका जो वानसपतिक नाम है वो है solenum tuberosum आलो का जो वानसपतिक नाम है वो है solenum tuberosum family की बात करें तो यह solenus ही परिवार का सदश्य है chromozum number की बात करें तो 2n4x पराबर 48 इसका जो chromozum number होता है वो होता है 48 center of origin की बात करें और origin center की बात करें तो वो है tropical south america tropical south america या south america भी इसको कहा जा सकता है south america या कहा सकते हैं अगर पेरू भी option में है तो वो भी आपका बिल्कुल सही है केवल अगर केवल पेरू भी लिखा आ जाए तो भी आपका अंसर बिल्कुल सही है प्रोबेबल एंसेस्टर्स ओफ आल कल्टीवेटेड पोटेटो इस सोलेनम इस्टेनो टोनम इसका जो कल्टीवेटेड जो जितने भी वेराइट्या है आज उसका जो पुर्वज माना जाता है वो माना जाता है अर्ली 17 सेंचुरी फ्रॉम यूरोप बाय प्रोटोगर्स जो आलू का जो भारत में लाने का जो श्रे जाता है वो जाना जाता है पूर्तेगालियों को कि कौन आलू भारत में आलू कौन लाया था था ता भारत में जो आलू लाया थे वो लाया थे पूर्तेगाली कौन ला अधारत में आगमन हुआ था पोटेटो प्रवाइड आ सोर्स ओप लो कोश्ट एनरजी तो हुमन डट जो आलू है वह जो हुमन का जो भोजन है इमानों का जो भोजन है उसमें कम खर्चे में ज्यादा एनरजी देने का काम करता है पोटेटो इस फोर्थ मेजर फूड ऑफ द हुम और मक्का के बाद अगर इन तीनों के बाद अगर कोई कोई इस्टेबल फूड है तो वह है पोटेटो इंडिया इस वर्ड सेकंड लाजेस पोटेटो आप्टर चाइना चाइना के बाद भारत दुनिया में सबसे आदा आलू का उत्वादन करने वाला देश है लीडि तर्देश दूसरा नमबर परेए वेच्ट बंगाल और तीसरे नमर परक आता है बीहार uh þe aras èrya production in उत्तरप्रदेश अगर सबसजाद इरिया और production की बात की जाए थू हमारा उत्तरप्रदेश में है आलू का जो प्रडिक्शन और टोफ क्या नुवा दू और कीमा की बात किया है कि कौन से इसट्ट अब स्था आलू का प्रडक्षन करता है वो करता है उत्तर प्रदेश एंटरेशनल ओफ है इंटरनेशनल इयर लीए तू थाउजन एट जो और लुका जो International Year है, वो कब मना था वो था 2008, 2008 को आलू का International Year के रूप में मनाय गय था बार, इसके दोरा United Nation, United Nation के दोरा इसको आलू का International Year खुशिद किया गय था, जो United Nation है, उनके दोरा, ठीक है, इस टेवल फूड ओप आयरलेंड और यह आयरलेंड का इस्टेवल फूड है क्योंकि आयरलेंड में सबसे आधा आलू ही खाए जाते हैं या बोजन की रूप में आलू का ही उपयोग किया जाता है पौनेट्टो आर रीच सउर्स ऑफ इस्टार्च विटामीन इस्पेकलि ब Tai berries सी हैड मृतायमिन विटामीन देवाइपन आधासे तो आलू में जो है जो कार्बोहिडरीट की माथ रहे कार्बोहेडरेट की बात करें कार्बोहेडरेट की अगर बात करें तो इसमें लगबग जो कार्बोहेडरेट पायाता है वो पायाता है 22.6% अगर विटामिन C की बात करें विटामिन C कितना पायाता है तो विटामिन C पायाता है पोटेटो इस ग्रो इन आल इंडिया एक्सेप केरला आलू की खेती पूरे भारत में की जाती है CPRI Central Potato Research Station was established in 1949 at पत्रना बिहार and later shifted to Simla Himachal Pradesh in 1956 जो आलू का जो केंद्रिय रिसर्च इस्टेशन है या केंद्रिय जो रिसर्च इस्टेशन है उसकी जो इस्थापना हुई थी वो हुई थी बाद में इसको shift कर दिया गया कहां सिमला है माचल प्रदेश में कुफरी जो सिमला है वहां इसको 1956 में ट्रांसफर कर दिया गया इंट्रनेशनल पोटेटो सेंटर वास इस्टेबलिस इन 1971 एट लीमा पेरो जो अंतराश्टी आलो अनुसंधान केंद्र है वो कहां है वो लीमा पेरो में है और इसकी जो इस्थापना हुई थी वह हुई थी 1971 में we are cultivated potato इस्टेट्रपले जो cultivated potato है वो tetraploid में कौनसे प्रकार काया थी अ और से подकार का है अ तो-testraploid हो अ करविटेट है और क्रमोजोम हो था है इसका की तुएन 4 ररस बराबर 48 ठीक है इस पोटेटो इस टाइकोंट फर्मो सेंसे हिग एद सिघ्प्लान्ण does अब आलू है यह डाइकोट है थर्मो सेंसेटी मतलब ताप संवेधी पोधा है और सीथी प्लांड है ताप संवेधी मतलब इसका टेंपरिचर का इस पर बहुत ज्यादा इफेक्ट आता है इसकी ग्रोध और टुबरेशन पर लोंग डे प्लांड बट कल्टिवेटेट एस शोट डे प्लांड इन इंडिया आलू क्या है एक लोंग डे प्रकार का पोध है बाकी भारत में जो कल्टिवेटेट किया जाता है उसको शोट डे प्लांड के रूप में कल्टिवेटेट इसको किया जाता है यह सीट प्लोट टेकनिक वाज किवन बाई पुसकर नाथ इन NICK065 जो अलू की जो शीट प्लोट टेकनिक है वो किसके द्वारा दे गई थी पुसकर नाथ के द्वारा और कब दे गई थी तो 1965 के दौरान इसको विक्षित किया गया था और फूर पटुट्सलोग सीट की बात क जो कि जींधे एक पोटेटो की उप एक जीन का नाम कुं सा है वह है ए एक कौन सा जीन का उपयोग करके जो आलो की यह को विक्सित किया गया है पोटीन जीन वा किस से आइसोलेट किया गए तो जो ग्रेन अमेरेंथस है उससे इस जीन को आईसोलेट किया गया जिससे क्या है कि आलू के जो ट्यूबर उसमें प्रोटेन की मात्रा को बढ़ाया जा सके एक और जीन जीन रसिस्टेंट टू पोटेटो ट्यूबर एंड लीव इटिंग केटरपिलर एक और जीन जो प्रोटेंशन अजीन है नेक्सटफेशन बाई सी देट उपर आलू का जो प्रोटेशन होता है वह किस दो रहत आया तो शीड के द्वारा होगा या फिर सीड टूबर की दवारा इसका प्रोपोड़ोगेशन होता है extremely size of sheer super d Comics size कितना होना चाहिए तो seed tuber का size होता है 30 से 40 gram की seed tuber है वो ideal माने जाते हैं seed rate की अगर बात करें तो 1500 से 2500 kg seed tuber depend on size जो size depend करेगा जो quantity depend करेगा वो tuber के size पे depend करेगा 1500 से 2500 kg 15 से 25 quintal प्रती हेक्टेर और 100 से 120 gram TPS जो true potato seed वो कितना लगेगा तो उसकी जो लगता है वो लगता है 100 से 120 gram जो true potato seed की requirement होती है ये question कई बार आया हुआ है अगला है spacing तो spacing 45 से 60 cm अगर रो टूरो की बात करें तो 45 से 60 cm अगर plant to plant spacing की बात करें तो वो है 15 से 20 cm पोटेटो वाटर रेक्वार्मेंट की बात करें तो आलू में जो पाने की आएशक्ता होती है वो होती है 400 से 600 mm पाने की आएशक्ता होती है करें टाइब पल्वर की बात करें रफ्लोवर के बात करें तरह कर लाता है जाएराटाइब करें डाले क्रोव पर या ऑप प्रू टाइप विकंड मेरी चहिते है यह क्लिव पार्ट ni आलू के अब जान लेते हैं कि कौन से भाग को हम क्या कहेंगे तो जो आलू का जो भूमी से उपर वाला भाग है। करते हैं अब हिस्टोलन की बात करें क्या है यह जवे एक तो निकली ही प्लांट से रूट और के साथ ही क्या निकले हैं इस तोलो इनसे क्ός है क्या है क्या क्या है निकलन और यह है रूट तो रूट से कंद नहीं बनते जो जो इस्टे में उससे जो इस्टोलन निकले हैं उन्हीं इस्टोलन के एंड वाले पॉर्शन पे क्या बने हैं ट्यूबर बन है और जो अपर पार्ट है उसको क्या का जाता है हिल्म का जाता है और इसको आलू के कंद बनने क और तु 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 थी में आलू के कंद में जो डॉर्मेंसी वह आट से दस सपता यह दो से तीन मेने तक हो सकती है। टूबर आर शोग्ड इन 1% थायो इरिया प्लस 1 PPM GA341R to breaking टूबर डॉरमेंसी आलू के अगर टूबर की अगर डॉरमेंसी को ब्रेक करना है तो 1% थायो इरिया प्लस 1 PPM जिब्रली के सिट के गोल में आलू के कंदों को एक गंटे तक रख कर उसकी डॉरमेंसी को तोड़ा ज सकता है तो प्लस 1 की बात करें कि अलू की कल्टिवेशन के लिए जो प्लस 1 की रिक्वार्मेंट क्या होगी तो वह होती है चाड़े 5 से साथ पीएस होना चाहिए या कह सकते हैं कि एसी डिक्टू जो निट्रल पीएस की जो सोईल है वह आलू की खेती के लिए सबसे उप्य के लिए सबसे उप्युक्त है वो है बीलो dって ऐग्रीओ से आप मान की है जो बीडिञ्रीस से नीचे का ताम मान की जो से लत वाला पमान है वह आलूक में कंद लुए सबसे उप्युक्त होता है मॉस्ट of the reactive need to do टूबराइज वेन नाइट टेंपरेचर इस ओपर जाता है तो उसमें ट्यूबर फार्मेशन नहीं होता है या ट्यूबर का जो बनना है वह काफी पहत्यक प्रभावित होता है पोटेटोर रिक्वायर लोंग डे यहाथ कंडिशन डूरिंग ग्रोथ जब ब का पीरेड होता है तो इसमें लोंग डे कंडिशन चाहिए चड़की जबकि चुबर फार्मेशन होता है त्था उसको शोट day कंडिशन चाहिए को d origin फरो मेथाड इस मोस्सूटेवल फोर पोटेटो कुलिएशन पोटेटो कुलिएशन के लिए सबसे उप्युक्त जो मेथाड है वह है रीजन फरो मेथाड है अर्थिंग अप इस डन डन 40 डेज आप्टर सोयंग जो आलू में जो मिट्टी चड़ाने की करिया है ये योट्यूबर की सोयंग के 40 दिन बाद की जाती है नाइट्रोजन इस मोस्ट इम्पोडेट नूट्रेंट फोर पोटेटो क्रोप आलू में सबसे ज़ादा जिस पोशक तत्व की आउशकता होत अगर अलू में जो आलू में पांच्म मिली ग्राम प्रथी सो ग्राम है वहां तक तो चलेगा लेकिन अगर जो तो सुलेनिन का कंटेन 20 मिलिग्राम प्रती 100 ग्राम से ज़्यादा हो जाता है तो वह आलू खाने योग्गे नहीं होते हैं आलू के जो खुश्बूक होती है किसके कारण से होती है वह होता है अर्वेस्टिंग की जाती है जनवरी से फरवरी के महिने में जबकि जो नोर्थ इंडिया के जो हिली रिजन है के जो हर्वेस्टिंग की जाती है सेप्टेंबर से अक्टूबर के दhor CRD कहिंग 앞으로 तेंपराइचर राम स्ञे़ा ठीडिवी सेल्सेय अलो की हरवेस्टिंग तब तक कलने से जब तक की जिए तापमाने वह नीचे नीचे ही रहे फ्रेशली हार्वेश्टेट पोटेटो कंटेइन एटी परसेंड वाटर रेंड वाटर यह वैस्ट किया है उसमें लगबग असी प्रतिश्चतों क्या है पानी ही होता है और जो 20-30 तक उसमें ड्राइमेटर होता है यह स्टोरेश की बात करें तो यह र प्रतिशत अगर कोल्डेक्षी की बात की जायता है तो सीड के लिए अलू को इस्टोरेज करने का एक कभी कभी ओख लेता है को इस्टोरेज करने का जो टेंप्रेचर होता है इस टोरेश टेंप्रेचर कि वह भी कितना है वह भी 2-4-4-4 यह टेबल एड प्रोसेसंग पोटेटो इस्टोर एट हाइट टेंप्रेचर 10-12 डिग्री सेल्सिस लोंग टर्म 6-8 मन्द जो टेबल परपस और जो प्रोसेसिंग के लिए जो आलू कर्थ है रखे आते हैं दस से बारा डिग्री सेल्सिस के ताप मौन पर और इसको लगबुख छे से आट मेने तक रखा जा सकता है वेराइटी की बात करें तो जो अरली वेराइटी है वह कुफरी अशोका, कुफरी चंद्रमुखी, कुफरी जवाहर, कुफरी कुबेर, कुफरी लवक और कुफरी गंगा, कुफरी गोरव, कुफरी गिरी राज, कुफरी हिमालिनी, कुफरी जोती, कुफरी कंशन, कुफरी लालिमा, कुफरी मेगा, कुफरी मोहन, कुफरी मुथ्थु, कुफरी रेड, कुफरी सदाबहार, कुफरी संगम, कुफरी सेल्जा, और कुफरी अगर लेट वराइटी की बात करें तो वह है कुफरी चमतकार कुफरी हीम सोना कुफरी जीवन कुफरी खासिगारो कुफरी कुमार कुफरी कुंदन कुफरी नवीन कुफरी नीला कुफरी सफेद कुफरी सिंदूरी अब वेराइटेल की कुछ description या special character की बात कर लेते हैं तो जो कुफरी ख्याती variety है जो की early variety है resistant to lead blight ये lead blight के प्रती resistant होती है और early blight के प्रती भी resistant होती है early blacker and suitable for high crop intensity जो कुफरी ख्याती variety है एक तो early variety साथ इसाथ इसको high cropping intensity मनलब इसकी जो sewing की पास पास की जा सकती है कुफरी देवा ये lead variety है frost tolerant and good keeper ये frost के प्रती tolerant होती है और इसकी keeping quality है वो अच्छी होती है meat variety की बात करें तो कुफरी सित्मान जो कुफरी सित्मान है resistant to frost होती है frost के प्रती resistant होती है कुफरी बात साथ resistant to lead blight early blight और potato virus x multiple disease resistant अगर question पुछाना जाए कि कौन सी variety multiple disease resistant है तो वह भी वह answer आगा कुफरी बात साथ कोफरी बात साथ होती है multiple disease resistant variety है portrait हो की कुफरी chips होना 1,2 और 3 resistant to lead blight or suitable for chips and french fries making जो कुफरी chips होना variety है एक दो तीन कुफरी chips होना 1,2 और चिप्स होना 3 यह lead blight के प्रती resistant साथ ही साथ चिप्स बनाने के लिए french fries बनाने के लिए कुफ्यूक्त variety है कुफरी fry fryum aim की बात करें तो resistant to lead blight और जो पोटेटो का पोटेटो वायरस वाय है उसके प्रती यह रसिस्टेंट होती है और suitable for french fries french blind बनाने के लिए उप्यूक्त variety है special character में कुफ्री fries होना की बात करें तो resistant to lead blight and suitable for french fries कुफ्री की गरीमा यह resistant to lead blight के प्रती resistant है कुफ्री गिर्धारी highly resistant to lead blight and long tuber dormancy कुफ्री गिर्धारी है इसमें जो tuber की dormancy long type तक इसमें जो tuber है वो dormant होते हैं कुफ्री करन की बात करें तो high resistant to lead blight six potato viruses and potato cyst nematod जो कुफ्री करन है यह भी क्या है highly resistant to lead blight six potato virus and potato cyst nematod के प्रती resistant होती है कुफ्री ललीत resistant to lead blight कुफ्री मनीक resistant to lead blight rich in micronutrient iron and zinc anthocyanin and suitable for eastern blend जो कुफ्री मनीक है resistant to lead blight है और इसमें micronutrient भी पाए जाते हैं कुफ्री नीलीमा कुफ्री नीलीमा resistant to lead blight and potato cyst nematod कुफ्री स्वर्ना resistant to lead blight and potato cyst nematod कुफ्री नीलकंट resistant to lead blight and rich in antioxidant anthocyanin and keratin जो कुफ्री नीलकंट है यह question पूछा हुआ है कि कुफ्री वर्याटी में antioxidant पाए आते हैं तो वह है कुफ्री नीलकंट excellent flavor and specialty potato एक्सलेंट फ्लेवर τे नीC ठीक है कुफ्री पुष्का resistant to lead blight कुफ्री सहयाद्री high resistant to potato cyst nematod moderate resistant to lead blight कुफ्री शेप्रा तो जो कुफ्री में यह resistant to lead blight कुफ्री शेप्रा कुफ्री शेरपा यह resistant to lead blight है कुफ्री था्र 1.2 3 यह डोट डोड वरायटी कुफ्री की जो थार ्शुश्षर гол Pil疫 है कुफ्री आलूह की कूफ्री 2 रोड के प्रतित डोलेंड होती है और इसमें लगब वीस प्रतिशतत्य क्वाटर की सेविंग हो जाती है अगली है अगली नेव लिफ नेव इसको नोर्थ आयलेंड से इंट्रोड्यूस किया गया था इंसेक की पेस्ट की बात करेz इंसेकक पेस्ट में सबसे पहला है वो है इफिट जीक कि नाम से जाना आता है ट्रांस्मिट वाइरल डिस्ट को फिलानें का काम करता है विक्यक्रं की रुप में काम करता है दूसरा ये लीफ ओफर लीफ o和 य offset इंपॉस का फेबि इंपॉस का us transmit might dominance माइक्रौप्राज्बर कि लीच जो विमार्य होते हैं जो डीचीज होती है जो रोग होते हैं उनको फिलाने काम कुं करता है तो लीफ oafr करता है कट वर्म एग्रोतीस इस्पिलां पोटेटो त्युबर मोथ पोटेटोरी माँ अपर कुलेला डिसीस की बात करने तो सबसे पहला है लेड ब्लाइट फाइट अप्थोरा इंफेस्टेंस के कारण होती है और यही डिसीस किस क्या कारण बनी थी यही आईरिस फेमिन का कारण बनी थी किसका आईरिस जो फेमिन हुआ था आयरलेंड का उसका भी कही बार पूछा गया है पोटेटो वार्ट तो जो पोटेटो वार्ट है जो पोटेटो वार्ट है वो है सिंकोट्रियल सिंकोट्रियल एंडो बायोटिकम सिंकोट्रियल एंडो बायोटिकम के कारण से होता है ब्लेक इस्पार को जो आलू का जो ब्लेक इसकार होता है वो करणने के कारणने से होता है इसके में से सबसे ज्यादा है। सबसे ज्यादा है आपक्रणने का लीफ रोल और सेवर मोजिक जो इतने वी किसा of sortir और फेयर मोजेग जिसको पी पोटेटो वाइरस एक्स और एक्स के काल्याइश होता है, यह भी इफिट के द्वारा ही ट्रांस्मीट होता है. निम banget की बात करें तो गोल्डन शिस निमेटार,onne-1 शिस इसका सिंटिक नेम है और शिस निम सबसे प्रोब्लम करते हैं को सिस्ट ने मेटोड कि बात करें तो सबसे पहला है प्लेक हाट तो ब्लेक हाट होता है लेक ओप ऑटो ऑक्सिजन की जो कमी के कराण या पूर वेल्टिलेशन के कराण ट्यूबर इस्टोरेज एट हाई टेम्परेचर या आलू के कंदोग को जो हा इंटर्न ब्राउन जो होता है वह होता है मौस्चर डिफिशेंसी करन होलो हर्ट की बात करें तो होता है यूज अधिक मात्रा में अगर प्लांड को नैट्रोजन मिलेगी तो उसका ट्यूबर बनेंगी वह खोकले बन जाएंगे तो होलो हाट हो जाता है चीलिंग इंजरी इसलिए जो जो इसकी जो इस्टोरेज किया जाता है दो से चार डिगरी सेल्सियस पर कॉल्ड इस्टोरेज किया जाता है इस्टोरेज किया जो टेंपरेजर रखा जाता है वह रखा जाता है दो से चार डिगरी सेल्सियस ग्रीणिग ड्यूट एक्ससे एक्सफ़जर टू सन अगर ग्रीन किसके कानड़ से होते है तो ग्रीनिंग होती है अगर जो आलू के जो कंध है अगर डायरेक्ट संलाइट क्ष्ण करें